आपको सुनकर भले ही अजीब लगे, लेकिन दुनिया में कलाकारों की लिस्ट में एक ऐसा शख्स भी है जो कि हथौड़े से कांच तोड़कर चित्रकारी करता है। ये कलाकार हैं सिमोन बर्जर। सिमोन एक स्विस आर्टिस्ट हैं। जब ये अपनी कलाकारी शुरू करते हैं तो एक पल के लिए किसी को भी लग सकता है कि यह ग्लास की कोई खिड़की, दरवाजा या दीवार तोड़ने जा रहे हैं, लेकिन असल में यह तो अपने काम की शुरुआत कर रहे होते हैं। धीरे धीरे देखने पर आपको समझ में आता है कि यह किसी का चेहरा, कोई लोगो या डिज़ाइन बना रहे होते हैं। सिमोन का कहना है कि वे कुछ ऐसा करना चाहते थे जिससे वे लोगों का ध्यान आकर्षित कर सकें, इसलिए उन्होंने इस आर्ट को अपनाया। असल में सिमोन एक ट्रेन कारपेंटर हैं। लेमिनेटेड ग्लास अभी तक किसी भी तरह से आर्ट का कोई माध्यम नहीं बना है, इसलिए उन्होंने इस पर एक्सपेरिमेंट करने शुरू कर दिए। काफी प्रयासों के बाद अब वे एक सफल कलाकार हैं। उनके काम की एक खासियत है कि इसे केवल दूर से ही देखा जा सकता है, क्योंकि नजदीक से तस्वीर साफ उभर कर नहीं आती। लेमिनेटेड ग्लास को ही सिमोन ने इसलिए चुना क्योंकि एक बार में हथौड़े या छेनी से स्ट्राइक करने पर यह आसानी से टूटता नहीं है। सिमोन की पेंटिंग के मुरीद मानते हैं कि उनका काम अनूठा है क्योंकि इसमें काफी बारीक काम करना होता है और आपका एक छोटा सा वार कांच पर आकृति का निर्माण करता है। सिमोन को सबसे ज्यादा आनंद कारों के विंडशील्ड पर चित्र केर कराता है। इसके अलावा वे स्टोर के फ्रंट ग्लास पर भी अपनी कला दिखाते रहते हैं। एक बार जब उनकी काफी मशहूर चित्रकारी जिसमें कि एक महिला को दिखाया गया था वे टूट गई और ठीक उसी समय कुछ लोगों ने इसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दी तो वे वायरल हो गई और उस समय हर किसी के मुंह से सिर्फ यही निकला, ओह क्या खूब चित्रकारी है।